पाद मिला गैर गांधिया शशीत को हरा अलिकार ने कॉंग्रेस के नए अधियक्ष भूपेश बगेल कमनला दिगविजे सिंग ने दी बधाय जन सुनवाई के दौरान इंदोर एडेम पवन जैन किया समवेदन शील रुख पर सीम का एक्षन शिवराज ने पवन जैन को ततकाल प्रभाव से हटा कर भोपाल पदस्त करने के दिए निर्दे इन दौर में दिव्यांग के साथ एडेम ने रखा था समवेदन हीन रवाईया आम जंता को खुश रखने में देश के नंबर वन सीम बने भूपेश बगेल दूसरे नंबर पर दिल्ली के सीम आर्विंद केजरीवाल आईये एनस सी वोटर्स का देश्यापी सर्वे में 36 गर सीम नंबर वन जानगीर चापा में सीम भूपेश बगेल की भेट मुलाकात, चंदरपुर में अधिकारियों के लिए बैठक, चंदरहासिमी देवी मंदिर में की पूझा आर्चना, हजरत बाबा सयद शा दरगा पर चढ़ाई चादर 36 गड़ बीज़ेपी की बाठक में सरकार को घेरने की बनी रणनी थी, आगामी 2023 चुनाओ पर हुई चर्चा, जुला और संबल स्तर के नेता रहे मोचू कॉंग्रिस विधायक लक्ष्मन सिंग ने अपनी पार्टी के नेताओं पर साधा निशाना राहूल की तुलना भगवान राम से करने वालों पर कसात तंज ट्वीट कर लिखा कुछ पार्टी के लोगों ने तोड़ दिये चंचागिरी के सारे रिकॉर्ड नरतम मिश्वा ने कहा लक्ष्मन से ज़्यादा राम को कौन जानेगा और इंदोर की वैशाली ठक करात मत्या के मामले में आरोपियों पर इनाम हुआ घोशित राहूल और दिशा पर पाँच-पाँच हजार का इनाम घोशित देश में लुकाउट सरकुलर भीजा नमस्कार पाँच का पंच में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपके साथ शुभांगी सिंग मिश्वा बुलेटिन की शुरूआत करेंगे सबसे पहले बाद भोपा